नमस्कार किसान भाइयों, बहुत से किसान भाइयों ने कमेंट किए हैं कि शैम्पू का उपयोग हमें अपनी फसलों में करना चाहिए या हम अपनी फसलों में शैम्पू का उपयोग करते हैं, शैम्पू का स्प्रे करते हैं तो उसके क्या लाभ हो सकते हैं, क्या हमें लाभ मिल सकते हैं या कुछ नुकसान भी होते हैं जब भी हम शैम्पू का यूज़ करते हैं अपनी फसलों में। तो यह सभी कमेंट पढ़ करके कुछ किसानों ने कहा कि आप इस पर पूरा विस्तार से वीडियो बनाइए। तो इस वीडियो में आप जानने वाले हैं कि हम यदि अपनी फसलों पर शैम्पू का उपयोग करते हैं तो उसके क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं और क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं, और यदि आप शैम्पू का यूज अपनी फसलों में करना चाहते हैं तो कौन सी आपको सावधानी रखनी चाहिए, यह सब जानकारी आज के इस वीडियो में जानने वाले। तो नमस्कार किसान भाई, स्वागत है आपका Farming Duniya चैनल पर। तो मेन रूप से जो शैम्पू का उद्देश्य है वो है क्लीन करना। जब भी आप शैम्पू का यूज़ करते हैं, चाहे आप बालों में करें या का या आप कोई गाड़ी वाहन धोने के लिए करते हैं, तो उसका मेन उद्देश्य होता है उसको क्लीन करना। तो सबसे पहले जानते हैं यदि हम अपनी फसलों में शैम्पू का यूज़ करेंगे तो उसके फ़ायदे क्या-क्या हो सकते हैं। तो सबसे पहले जो भी फसलें रोड के आसपास लगी होती हैं उन पर डस्ट का जमाव ज़्यादा हो जाता है, तो डस्ट क्लीन करने के लिए आप शैम्पू का यूज़ कर सकते हैं। यदि हमारी फसलों में मकड़ी का अटैक हुआ है, चाहे कोई किसी प्रकार की मकड़ी हो, तो मकड़ी का जाला बनता है पत्ते के नीचे, और कोई भी अधिकतम दवाइयाँ स्प्रे करते हैं तो वो अच्छे से काम नहीं कर पाती, तो वो जाला भी शैम्पू से हट जाता है, क्योंकि शैम्पू में चिकनाहट पाई जाती है और क्लीन करने की पूरी क्षमता होती है, तो पत्तियाँ हमारी क्लीन कर देती है शैम्पू। अगला लाभ ये होता है कि जब भी हम शैम्पू का यूज़ करते हैं अपनी फसलों पर तो पत्तियाँ पूरी तरह से साफ़ हो जाती हैं, प्रकाश संश्लेषण क्रिया है वो पूरी तरह से अच्छे से होती है, इसलिए हमारे पौधों में ग्रीननेस अच्छा होता है, हरियाली अच्छी आ जाती है और हमारे पौधे पत्तियाँ क्लीन होने की वजह से अच्छे से भोजन बना पाते हैं, जिससे हमें उत्पादन भी अच्छा मिलता है। इस प्रकार से तीन से चार ही फ़ायदे हैं जब भी आप अपनी फसलों पर शैम्पू का यूज़ करते हैं। तो अब जानते हैं कि जब भी हम फसलों पर शैम्पू का यूज़ करते हैं तो हमें इसका डोज कितना लेना चाहिए। छः से आठ पाउच आप एक पंप के हिसाब से ले सकते हैं, पंद्रह लीटर के या बीस लीटर के पानी में आप इसका घोल बना करके इसका स्प्रे कर सकते हैं। अब जानते हैं कि हमारी फसलों में शैम्पू का यूज़ करने से नुकसान क्या हो सकते हैं। तो जब भी आपने कोई केमिकल स्प्रे किया है, चाहे कीटनाशक हो, चाहे फंगिसाइड हो, चाहे बैक्टीरियासाइड हो या चाहे कोई टॉनिक हो, उसके बाद में आपको शैम्पू का यूज़ नहीं करना चाहिए। यदि आप शैम्पू का यूज़ करते हैं तो उसका जो असर होता है हमारी फसलों में वो तुरंत नष्ट हो सकता है, क्योंकि पत्तियां अच्छी तरह से क्लीन हो जाती हैं। इसके अलावा जब भी आप कोई भी दवाइयाँ डालते हैं उसमें यदि शैम्पू का मिश्रण कर लेते हैं तो वो भी आपकी पत्तियों पर स्कॉचिंग ला सकता है, तो इसलिए आपको कोई भी मिक्सिंग करके इसका स्प्रे नहीं करना है। इसके अलावा ज़्यादा डोज लेने की वजह से भी आपकी पत्तियों पर स्कॉचिंग आ सकती है, धब्बे पड़ सकते हैं, तो आपको ज़्यादा डोज भी नहीं लेना है। छः से आठ ही पाउच लेना है आपके लिए पंद्रह लीटर पानी के लिए। इस हिसाब से आप इसका स्प्रे कर सकते हैं। फिर आप सुबह या शाम के समय करें तो बहुत ही अच्छा है, धूप के समय नहीं करना चाहिए। अब जानते हैं किसान भाइयों की शैम्पू का स्प्रे करते समय हमें कौन-कौन सी सावधानी रखनी चाहिए। तो सबसे पहले आपको जब भी आप शैम्पू का यूज़ करते हैं तो सिर्फ शैम्पू का ही स्प्रे करें अपनी फसलों के ऊपर, कोई भी उसमें केमिकल मिक्स ना करें। इसके अलावा जब भी आप कोई भी केमिकल स्प्रे करने जा रहे हैं तो उसके 10 से 12 घंटे पहले शैम्पू का यदि स्प्रे करते हैं तो आपको उस केमिकल के बहुत ही शानदार रिजल्ट मिलेंगे, क्योंकि सबसे पहले आप पत्तियों को साफ़ कर देंगे। सुबह जैसे ही आपने शैम्पू का स्प्रे किया, पत्तियों को साफ़ कर दिया। यदि शाम को आप कोई भी केमिकल डालेंगे तो उसके आपको शानदार रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि पत्तियाँ साफ़ हो जाती हैं। जब भी आप कोई भी स्प्रे करेंगे तो पत्तियों के रंध्रों के द्वारा पूरे पौधे में अच्छे से वह कीटनाशक हो चाहे फफूंदनाशक हो जाएगा और अच्छी तरीके से काम करेगा। इस प्रकार से आप आठ से दस घंटे पहले शैम्पू का स्प्रे करके उसके बाद में केमिकल का स्प्रे कर सकते हैं। जैसे किसान भाई क्या करते हैं कि स्टिकर के रूप में शैम्पू का यूज़ करते हैं। हमने भी पिछले साल इसी प्रकार से एक बार किया था। तो जो हम केमिकल डालते हैं, जिस काम के लिए हम केमिकल डालते हैं अपनी फसलों में, जैसे कीट नियंत्रण के लिए हमने एक केमिकल लिया था, उसके साथ में शैम्पू मिक्स कर दिया था। तो उससे क्या होता है कि वह केमिकल भी शैम्पू के साथ में धुल जाता है, तो उसके हमें रिजल्ट बिल्कुल भी नहीं मिलते। तो इस प्रकार से आपको स्टिकर के रूप में शैम्पू का यूज बिल्कुल भी नहीं करना है। इससे आपकी पत्तियों पर धब्बे भी आ सकते हैं और उस केमिकल का आप लाभ भी नहीं उठा पाएंगे। तो आपको शैम्पू को कभी भी स्टिकर के रूप में यूज नहीं करना चाहिए। इसके बाद में अगली सावधानी आपको ये रखना है कि जब भी आप कोई भी केमिकल स्प्रे कर देते हैं तो उसके तुरंत बाद या 10 से 20 घंटे तक आपको किसी भी प्रकार की शैम्पू का यूज नहीं करना चाहिए। इस प्रकार से आप सावधानी रख करके शैम्पू का यूज़ करके बहुत ही अच्छा लाभ ले सकते हैं और अपनी फसलों के लिए स्वस्थ रख सकते हैं। इस प्रकार से आप बहुत ही अच्छे तरीके से अच्छे रिजल्ट पा सकते हैं शैम्पू का यूज़ करके। और यदि आपकी फसलें और यदि आपकी फसलों में कोई डस्ट नहीं है, ना ही कोई मकड़ी का अटैक है, तो आपको कोई भी ज़रूरी नहीं है कि आप शैम्पू का यूज़ करें। आप दवाइयाँ यूज़ कर सकते हैं और अच्छा लाभ ले सकते हैं। इस प्रकार से आप शैम्पू का यूज़ करके अपनी फसलों में अच्छे से अच्छे लाभ कमा सकते हैं और अपनी फसलों के लिए स्वस्थ रख सकते हैं। वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल के लिए इसी प्रकार के वीडियो पाने के लिए। और जो भी आपकी समस्या हो कमेंट करें, उसका जवाब हम आपके लिए कमेंट के माध्यम से ज़रूर देंगे। मिलते हैं अगले वीडियो, तब तक के लिए जय किसान जय जवान।